हाँ जी स्टूडेंट्स आज अपनी ग्यार्मी क्लास दी सेक्शन सी दी फोर्थ स्टोरी दा मोडल मिलियनेयर जिसनुके ओसकर वाइल ने लिख्या हुया है और जे लॉंग आंसर टाइप क्वेस्टेंज कवर करांगे स्टूडेंट्स एहे इस स्टोरी दा सड़ा चोथा वीडियो हुएगा इस तो पहला मैं इस दे तिन वीडियो बना चुक्या हाँ प्रवाइट कर रहे हां हां ताही फिर आज दे वीडियो नूट के तरह समझे जा सकता है इसे तरह मैं इस स्टोरी दी तीसरी वीडियो बनाई है जिस वी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेस्टेंज डिसकस किते हां ता स्टुडेंट्स तो अडे चैप्टर दे एंड दे वीच दस टोटल शॉर्ट आंसर टाइप क्वेस्टेंज ने मैं न दे अंसर बड़े ही सिंपल सेंटैंसी दे वीच फ्रेम केते हां नते समझाए हां जमेंके तुसी सप्रीम के देख पा रहे हूं जैकर तुसी ए वीडियो किसे का अन्वश मिस किता है ता मैं उपपर इस दा लिंक तो अनू दुबारा प्रवाइट कर रहे हां जिसते जाके तुसी ये सारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेस्टेंज समझ सकते हों ता स्टुडेंट्स तुड़े टेक्स्ट बुक दे पेज नंबर 152 एकसो बवन जाते कॉम्प्रीहेंशन क्वेस्टेंज ने ता आलड़ी ये सी पहला पार्ट शॉर्ट आंसर टाइप क्वेस्टेंज वाला जिमें के मैं पहला दसेया कवर कर चुके हां आज जसी दूसरा पार्ट कवर करन जा रहे हां ते इस दे विच टोटल तिन लॉंग आंसर टाइप क्वेस्टेंज ने ये दूसरा क्वेस्टेंज है तीसरा है के हाओ एंड वाई डिड हुई अबलाइज आ ओल्ड बैगर के किस तरह आते क्यों हुई ने जड़ा बुटा पिखारी सी उस दी हैल्प किती इस तरीक के नाल एहे तिन क्वेस्टेंज ने तिने ही इंपॉर्टेंड ने तुम मैं STUDेंज जो आंसर आज तुम आनू समझा रहे हां हाँ उस दे विच मैं हए तिने क्वेस्टेंज पर डिएंज त आज एंड एग्जाम दे विच कोई भी acquisition न तिनाハ दे वीच हो आंगधा है ता तुसी ये वाल आंसर लइख सका दे हूं स्टुडेंट्स तो नूजे में के पता है के इस स्टोरी दे दो मेन पराकेक्टर ने सबतो पहला मेन करेक्टर है हई इंवी अते दूसरा है बैरन हॉसबर्ग ता इना दोना दे माइन मैप आपा एक वरी डिसकस कर लेते हैं ता ह्यूइ दे बारे असी मााइन मैप डिसकस कर के सारे आद्मियात्य औरतां विच बहुती ज्यादा परसिद्ध है Never said any unkind word उसने कदे भी किसे नो कोई बुरा शवद नी के अपनी जिंदगी दे विच एनना नाइस है हो Had every quality except that of making money ता एक चंगे इंसान दे विच जो qualities हुं दियाने तिवाय उस दे विच इक quality नी है कि उहो पैसे नी बना सकदा Making money Tried his hand at many professions but failed पर इस दा मतलब वे नहीं है कि हुई कम करना पसंद नी करदा कम करना पसंद करदा है उसने कई business दे विच अपना हाथ थजमाया है बदकिसमिती नाल ओहो किसे भी business दे विच कामयाब नहीं हो पाया Had a dream to marry Colonel's daughter Laura Merton तस अनुए भी पता है बच्चेओ के ओहो Laura Merton नाल प्यार करदा है उस नालो शादी कराना चांदा है जो के एक Colonel फोजी दी कुड़ी है Colonel told he that he must have 10,000 pounds of his own परंतो एक problem आजान दी है के जदो हो Colonel नूँ दाजदा है के मैं तो अड़ी लड़की ना शादी कराना चांदा है ता Colonel उस दे अगे एक शर्त रख देना है के तेरे कुले 10,000 pounds होने चाहिंदेने तेरे अपने होने चाहिंदेने हलाके Colonel हुई नूँ पसंद करदा है लेकिन Colonel एक बेरुजगार लड़के दिनाल अपनी लड़की दी शादी नहीं करना चांदा काइंड हाटिड है जी लेकिन क्योंके एक सौवरीन है जी जो एकलोती सौवरीन हो हो ओल्ड बेगर नूँ स्टूडियो देविच उस दी तरसियोग हालत देके देदना है बेरन होसबर्ग helped him to realize his dream लेकिन क्योंके एक बहुत ही वदिया नेकी दा कम गिता हुंदा हुई ने तब बेरन होसबर्ग उस तो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस हुंदा है बेरन होसबर्ग उस दी मदद करदा है जिस नाल उस दा सुपना पूरा हुंदा है उस दी शादी लोरा मर्टर नाल हुंदी है क्योंके बेरन होसबर्ग उस नूँ दा से अरबाउंड दा चेक पेज देंदा है प्रेक्टर है जी क्रोड़पती है लंडन दा एना पैसा है के बिना कोई लोन लए एहे किसे भी समय पूरे दे पूरे लंडन नू खृशाद है interesting इस करके के क्रोड़पती हुंदे होया भी एक उच जहे शौंक रखदे है जो आम क्रोड़पती शौंक नहीं रखदे इसनो तरह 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 दे मॉडल बनके अपनिया पैंटिंग करवानिया वधिया लग दियाने ते इवन के उना पैंटिंग लिए ये है ऐलन ट्रेवोर नू कुमिशन वी दिन दा है वन अफ दा रिचेस्ट मैन इन यॉरप यॉरप दे विच जहे बहुत ही अमीर आदमी है विम्टु है पैंटिड एजा बेगर ते है जिमिक मैं पहला दसे ऐलन ट्रेवोर नू कुमिशन वी दिन दा है अते ऐलन ट्रेवोर देको ले कुछ कपड़े हुंदे हैं जो उसने स बेगर देली खास कपड़े हुंदे है ते वो वाले कपड़े पाके उसदे स्टूडियो दे विच मॉडल बन दा है बेगर दा अते उसदी पेंटिंग फेर एलन ट्रेवोर पनान दा है लीन ओवरा स्टिक वोर रैग्स हैल्ड आउटा हैट फोर आम्स तैथेवना कपड़ अबारे जिकर है जो के एलन ट्रेवोर स्पेन तो लेकिया ऐसी बेगर दे कपड़े ता हो कपड़े काफी ज्यादा पटे पराने हुंदे ने जी वोर रैग्स आते उसदे हाथ वी जिक फटी परानी टॉपी जी हुंदी है राउंड हैट हुंदी है जो उसने पीख लदी अपने हाथ ची फटी हंदी है दूसरे हाथ वीच दे एक सोटी हंदी है लुक्स एवरी इंचा बेगर आ ए मिलियोणेर मोडल उना कपड़े आदे वीच ओ पूरी तरह बेगर नजर आंदा है एक पिखारी नजर आदा है हलाके खुद मिलियोणेर हुंदे क्योंके बना रहा हुंदा है तासी इस करके उसनू मिलियनेर मॉडल केने है। केम तुनो हुई प्राब्लम इन लव ओथे हुई जदो स्टुडियोच आउंदा है ता उस तो इस दी हालत देखी नी जान दी क्योंके हुई नू ता पता नी हुंदा के है मिलियनेर है ता उसनू बैगर समझ के अपने कोले उसकोल जिनने पैसे हुंदेने ओहु बैरन होसबग नू दे दन दा है बैरन होसबग हुई दी इस काइननेस नू दे के बहुत ही ज्यादा पसीच जान दा है अते ओहु उसदे बारे एलन ट्रेवोर नो पुछदा है ता एलन ट्रेवोर हुई बारे सारियां गलना बैरन होसबग नू दास दन दा है ओई भी दास दन दा है के लड़की नो प्यार करता है उसना शादी करना चान दा है लेकिन उस दी इक प्रावलम है के इसको दास जार पॉंड नी हैंगे, जडी के शर्त रखी हुई है, उस दे पीता ने, ता गेव हुई आज चेक फोर टैन थाउजन पॉंड जानके, बैरन होसबग दास जार पॉंड दा चेक, अपने एक नोकर मसियर गुस्तावे होड़न दे हत, हुई नू दास यार पॉंड दा चेक पेश देंदा है, ते जिस दे नाल, ओहो लौरा माटन दे नाल, शादी करवा देंदा है, रियली आ मॉडल मिलियनेयर, ता सानू पाता लगदा है, के ओ वाकी एक अजेहा मिलियनेयर है, जो के बाकी क इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियोज बनाए होए हान, इना वीडियोज नू देखन देले, तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके, दीपक सूध लव लर्निंग तूली टाइप करो, रिजल्ट वीचाई, पहली साइट दे दीपक सूध दे जाके, क् प्लेलिस्ट वाले सेक्शन दे जाके, तुसी सारियां प्लेलिस्ट प्रापत कर पाऊंगे, जिमें के क्लास 12 दी प्लेलिस्ट चोथे नंबरते हैं, इसते तुसी जाके जदो वीडियोज प्लेलिस्ट करोंगे, ताथ उन्हों क्लास 12 दियां सारियां वीडियोज मिल जान प्लेटी हो जान गियां, ते इक प्लेइलिस्ट इंगलिश एलेक्टिव क्लास 11 दिवी है, ते उस देविश तो अनु आप्लेएल से लेवन दियां, प्लेइलिस्ट प्रापत हो जान गियां. तब मैं तो नों सारे अनु अपील करदा हां के एक वार तुसी दीपक सूद लव लनिंग टू लीड चैनल ते जरूर विजिट करो ता स्टूडेंट्स माइन मैप्स कवर करन तो बाद असी लॉंग आंसर टाइप क्वेस्टेंज वाला ने हां जिस तरह के मैं के है बच्चेों के इस दा जो सब तो important question बनदा है और आइड दा character sketch of Huey क्योंके Huey इस story दा main hero है main character है परन्तु जी में के मैं पहला के है के मैं इस answer दे विच Huey दिया character sketch दिया लाइना ता लिखे हैं लिखेंने नाल मैं Baron Horstberg दे character sketch दो भी दस्या है अते नाल ही हुई ने बैगर्दी मदद क्यों किती अते किमें किती इस दे बारे भी मैं detail दे विच दस्या है ता जे कर ते ने questions दे विच हो कोई भी question तो आड़े exam दे विच आन्दा है तो तुसी एवल answer लिख साग दें आंसर शुरू कर दे हैं जी के दा model millionaire is written by Oscar wild ता सानु पाथा है के साड़ी story दा नाम है जी दा model millionaire ता इसनू single quote दे विच लिखना है जी इस दे capital letters दा त्यान रखना है इसनू Oscar wild ने लिख्या हुया है साड़ी writer ने Oscar wild दे spelling दो चरवारी जरूर पाके देख लानी है जिस दे विच तुसी O capital लिखना है ते से तरह WV capital लिखना है Huey Skeen was a handsome young man with brown hair and grey eyes ता chapter दे शुरू ची ही Huey Skeen दी entry हो जान दी है जी ता सानू पता लगदा है के हो एक handsome, खूबसूरत नौजवान लड़का है जिस दे के पूरे वाल ने अते grey color दियां अखाने He was a very polite and good human being बहुत ही नरम, निमर अते एक बहुत ही नेक इंसान है जी एना नेक इंसान है के उसने कदे भी अपनी जिंदगी दे विच किसे नू माड़ा बोल, नहीं बोले होंदा उच्छी वाच्छी गल कदे किसे नाल नहीं किती होंदी All men and women liked him उस दे इस सुबा करके अते उस दे personality करके सारे आदमियत और अते लंड़न दे उसनू प्यार कर दे He did not succeed in any business पर एनिया खुबिया होंदे बावा जू दोस वीची कमी है जी कि हो एना ज्यादा चंगा इंसान है किसे भी business दे दाव पेच उसनू समझ नहीं आये ते किसे भी business दे विच जो सफल नहीं होया हला कि उसने बहुत सारे business करके देखे Sunway भी पता है कि उसने stock exchange भी 6 मिने लगाए लेकिन उसना सारा पैसा चौपट हो गया अथे फेर उसने सपें दे विच जो wine बन दिया अंगूरां दी शिराब जिसनो उसी sherry कहने है sherry दा business भी किता लेकिन sherry दा business भी उस दा ना चलिया अथे फेर उसने चाह दा business भी start किता जो चाइना तो साउचोंग अथे पिको ए जडियां black tea आंदियां चाहिना तो इना दा business भी किता पर ए बिजनस भी ना चलिया उस दे business दा ना चलन दा एक कारने भी हो सा दा बच्चे के हुई बहुत ही नेक इंसान है ता business नो चलान देली थोड़ा जा चलाक होना पेंदा है हुई यहा नहीं सी उस जादी चंगा सी इस करके कोई भी business दा ना चल सक्या ता ओहो एक लड़की है जी लॉरा लेंडन दी ही है लॉरा मर्टन उस दा पुरा नाम है उसना लोह शादी करना चांदा है ता ओहो एक करनल फोजी दी लड़की है ता उस फोजी ने कुछ समा साड़े पारत देविच भी बिताया इस दा भी जिकर आया स्टोरी देविच अच्छा लॉरा भी हुई इसकी नू प्यार कर दी है उसना शादी करना चांदी है हला के उसनू पता है के हुई कोल पैसा नहीं है लेकिन दोना दा प्यार सच्च है पैसे ते बेज नहीं है ता इक वार ही मत करके हुई करनल देकार जानदा है ते उसनू कहनदा है के मैं तोड़ी लड़की ना शादी करना चांदा है हलाके करनल नू हुई पसंद हुंदा है, परन्तु एक कोई भी बाप अपनी तीनू उस लड़के नाल व्या करन दी जाज़त नहीं देगा, जो के बेरुजगार है ते जिसकोल पैसा नहीं है, ता ओही काल हुंदी है जी, करनल इक शर्त रख देंदा हुई देगे, के उसकोल दस हजार पाउंड्स होने चाहिं देने, फेर हो इजाज़त देदवेगा, अपनी लड़की दी शादियोस नल करन दी, एलन ट्रवोर वाज़ा वेरी गुड फ्रेंड ओफ हुई, ता इस स्टोरी दे विच एक चोथा मेन क्रेक्टर है जी, एलन ट्रेवोर जो के हुई दा बहुत ही वदिया दोस्त है जी, ही वाज़ा पेंटर, एलन ट्रेवोर एक पेंटर है, तेस अनुए भी पता है उज़ा एक स्टूडियो भी है अपना, जिथे के हुई जदोमर जी आ जा सकत है, ही वाज़ा पेंटिंगा पिक्चर ओफ एन ओल्ड बैगर, ता एक दिन एलन पिखारी है, ओ बहुत ही फटे प्राने कपड़ें विचे है, रैक दा मतलब हुंदा है जी, फटे प्राने कपड़े, इस बूट्स वर पैचेट, उने जो बूट्स पाए हुए ने बैगर ने, पिखारी ने, उना ते वी टाकियां लगियां हुई याने, जगा जगा सीन जदो हुए उस बैगर नू स्टूडियो विच देखदा है, तो उस तो रहा नी जानदा है, तो उस दे बारे काफी गल्लावी करदा, आले बैगर नू के तेरी पैंटिंग किन्ने दी बुकूगी, तो उस दे बदले इस बैगर नू ऐजा मोडल बनन दे, पैसे किन्ने दे तो हुई अपने कोल जिन्ने भी पैसे हुँदेने, उस सारे पैसे बैगर नू देदा है, हलाके उस नू ये पता हुँदे है, कि जेकर मैं सारे पैसे बैगर नू देती, ता मनू करे आज पैदल जाना पूगा, नहीं ता हो कोई बगी वगारा ले सागदा सी, ता के लप लिखे है कि हुई गेव हिम्-दा उनली सवरीन ही है ता हुई को ले युकोई सॉवरीन हुुंदी है ता सॉवरीन दा मतलब हुन्द जी गौल्ड कईन ता एक कोई ऐसको ले गौल्ड कईन हुन्द जोके ओहो bagger नू दे दिन्दै the bagger was Baron Hausberg हुई उनु ए नहीं पता हुँदा के जड़ा पिखारी है यह असल इच पिखारी नहीं यहे पिखारी था Baron Hausberg है he was a millionaire ते Baron Hausberg की एक क्रोडपती है जी London दा बहुत ही ज़्यादा पैसे वाला इंसान है he just posed as a bagger for the painting in the studio of एलन ट्रेवोर, ओने ता सिरफ एक बैगर दा पोज बनाया होया सी, एक पिखारी दा पोज बनाया होया सी, का दे लई, पेंटिंग दे लई, किस दे स्टूडियो च, एलन ट्रेवोर दे स्टूडियो दे विच, ओसने ता सिरफ एक बैगर दा पोज बनाया होया सी, ओह आ बै वाले एक्ट दे नाल बेरन होसबग ते एक डूंगा परबाव पेंदा है इंप्रेशन दा मतलब हुंदा है जी परबाव डूंगा परबाव हम दा मतलब है थे कौन है जी बेरन होसबग He liked Huey very much उसनू Huey बहुत पसंदान दे He made detailed inquiries about Huey from Alan Trevour ता Huey दे जानतो बाद ओ Alan Trevour तों बहुत सारे questions कर दे Detail दा मतलब Detail दे विच पुछता है Inquiries कर दे पुछ गिच कर दे के Huey कौन है Is the income key है A future की करना चांदा है सारियां गलना Alan Trevour तों बेरन होसबग पता कर लेंदा So he came to know about the condition of the marriage ता इना सारियां गलना तों उसनू पता लाग जानता है He came to know उसनू पता लाग जानता है के marriage दी की शर्त रखी होई सी ओही शर्त जो करनल ने रखी सी के Huey को ले लॉरा नाल शादी करान दे ली 10,000 पाउंड होने चहीं देने ता ए गल जानके He sent Huey a check of 10,000 पाउंड हो 10,000 पाउंड दा चेक Huey नू अगले दीन पेज देन्द है याद होएगा बच्चे ओ स्टोरी दे विच जदो Huey स्वेरे स्वेरे ब्रेकफास्ट करन जा रहा होंद है नोकरोस नू एक स्लिप लिया के दिन्द है मसेयर गुस्टावे होड़न लिख्या होंद है जो के बेरन होस्बग दा नोकर होंद है गुस्टावे होड़न बेरन होस्बग वलो दिता गया एक एंविलोप दिन दा जिस दे विच 10,000 दा चेक होंद है ते उस एंविलोप दे बाहर लिख्या होंद है ता हुई अपनी प्रेमी का लॉरा मर्टन दे नाल शादी कर वालेंद है तास बेरन होस्बग वाज नोट अली आ मिल्योनेर मॉडल बत अलसु आ मॉडल मिल्योनेर एवला क्वेस्टन असी बच्चे वो शॉट आंसर टाइप क्वेस्टन दे विच भी बहुत ही डिटेल दे विच डिसक्स किता सी बैरन होस्बग केवल मिल्योनेर मॉडल ही नहीं हुंदा सबों मॉडल मिल्योनेर भी हुंदा है एक वरी में फेर दास दन है मिल्योनेर मॉडल दा मतलब है हुआ के एक कजिहा मिल्योनेर जो मॉडल बना पसंद कर दा है जिमे के बैरन होस्बग ने बैगर दे तोर ते मॉडल दा काम करे है सी हलाके वो मिल्योनेर सी ते उनाल ही नाल मॉडल मिल्योनेर भी हुंदा है क्यों? क्योंके ओह बाकी सारे मिलिनेर्स दे लई एक रोल मोडल बंदा है किस गल दे लई? कि जेकर कोई इंसान सानू चंगा मिले ते हो किसे दुख दर्दे विच होए तासानू उस नेक इंसान दी मदद करनी चाहिन दी है जिवें बेरन होसबर्ग ने नेक वी दी मदद किती ताउमीद है students के तानू हे long answer type question essay type question समझ आ गया होएगा जेकर फेर भी कोई doubt है ता तुसी comment section दे विच मनू पुछ साग देऊ मैं फेर भी चाहांगा बच्चेो के तुसी मेरे द्वारा बनाया होया इस story दी comprehensive analysis अते explanation वाले दोने वीडियो ज़रूर देखो मैं आउना दे link तो आनू इस वीडियो दे एंट दे provide कर रहे हैं हाँ फेर किसे होर वीडियो उन्हों लेके मिलांगे जी तानवाद